रे कृष्णा, सभी बत्तों का सौगत है आज के गीताम पृत कारेक्रम में बहुत रिणी है हम आपके की आपका कीमती समय निकाल कर आप यहाँ आए श्रीमत भगवत गीता के पाट को सुनने के लिए मैं इस ग्रेस कृष्णा दन पृव का बहुत रिणी हूँ कि उन्होंने ये मौका दिया और उनका ये कहना था कि आप सीरिज लीजे मैंने कभी सीरिज इसे पहले लिया नहीं गीतामरत में तो ये मुझे अच्छा थीम मिलाता तो उनके वज़े से ये थीम में कम्प्लीट कर पाया तो उनका मैं बहुत रेनी हूँ तो हमने दो सिटिंग में देखा कि भगवत गीता ये अरण्य का ग्यान है जो रिशी मुनियों के लिए दिया गया है लेकिन भगवान श्री कृष्णा ने कृपावश इस ग्यान को हम सब के लिए युद्ध भूमी पर दिया है भगवत गीता में कई तरह के ओडियन्स है भगवत गीता सुनने के लिए अगर गीता हम पहले अध्याय सैटरावे अध्याय तक पढ़ेंगे तो कई सारे ओडियन्स गीता के है पहले तो है मुनी मुनी माने जो मनन करते है किसी विशे पर उसको मुनी कहा जाता है चुकि गीता ये उपनिशत का भाग माना जाता है गीतो उपनिशत इसे कहा जाता है तो मनन करना ये उनकी क्रिया होती है दूसरे होते ग्यानी, जो ग्यान अरजन करके भगवान को जानने की कुशिश करते हैं, ग्यान मारगा की, तो उसमें तर्क की विदी वो अपनाते हैं, तर्क करके वो यह समझने की कुशिश करते हैं कि भगवान है कि नहीं, तीसरी है योगी, जैसे कि चटा अध्याय जो है गीता का अश्टांग योग जिसके बारे में भगवान बताते हैं तीसरा चौता और पांचवा जो है अध्या है वो कर्म योग के बारे में बताता है जिसमें कर्म कांड क्या है सकाम कर्म क्या है और निश्काम कर्म की वीधी क्या है तो ये सब के बारे में कर्मी जो होते कार् कि अच्छा रखते हैं और चौती कट्रीघ है भक्त जो भग्वान को भक्ती मार्क से प्राप्त करने की इच्छा रखते हैं लेकिन आप कोई भी योग पत्थ दि ले ले लिजे उसका धे एक ही है और वो है भगवान श्रीकृष्ण को जानना इसकी लिए गीता में भगूंत वासुदे मतलब भगवान श्री कृष्ण यही सारे चीजों के कारण है यह विक्ति जू जान जाए उसे आप गुद्धिमान विक्ति कह सकते हैं और फिर उसके पश्चात भगवान अन्तमे अट्रा व्याद्या में कहते हैं सर्वधर्मान परित्य जमामेकम्शनौन मतलब जब आप समझ जाते हैं कि भगवान ही सब कुछ है तो उसके पश्चात आपको क्या करना है सब कुछ जो कारिया है वो भगवान के लिए आपको करने है अगर गीता का ग्यान हम देखे तो गीता का ग्यान यह राजाओ के लिए है इसके लिए नुवे अध्याय में भगवान पहले इशलोप में कहते हैं राज विद्या राज गुईयम पवित्रम इदमुत्तम। तो ये राजाओ के लिए है, राज विद्या मतलब ये सारे विद्याओ का राजा भी है उसका दूसरा अर्थ ये भी होता है कि ये राजाओं के लिए दिया हुआ ग्यान है इसके लिए चौते अर्द्ध के शुरुआत में ही भगवान बताते है कि परंपरा के माद्यम से कैसे जो राजरिशी है खास कर कि सूर्य वम्ष की यहापर जो वम्षा उली है वो भगवान बताते है कि कैसे सूर्य वम्ष में यह ग्यान भगवान ने विवस्वान को दिया था और फिर वहाँ से यह नीचा आता है तो यह जो ग्यान है गीता का यह जो administrative class है तो उनको दिया जाता है क्यों क्यों कि यही लोग होते हैं जो जन सामान्य के लिए policy या law जो तयार करते हैं वो इनके हाथ में ये कारिय होता है और फिर वो जो law बनाते हैं नियम बनाते हैं तो जन साधारण जो है इस नियमों का पालन करते हैं इसके लिए गीता के पहले अध्याय से लेके 18 अध्याय तक आपको एक theme बहुत prominently दिखेगी यहाँ पर कि भगवान कृष्ण का कुछ specific लोग है जिनके प्रती बहुत ज़्यादा लगाव है या उनके प्रती वो चाहते है कि इन लोगों का भला हो तो ऐसे लोगों को यहाँ पर भगवान कृष्ण ने टारिगए जैसे यह बम कहते कि जन जन माने लोग हैं तो लोग ये शब्दभी गीता में आता है जन यह शब्द भी आता है तो दोनों का मतलब है कि जो gyn सामन्य है उनके विशे में बगवान बताना चाहते है तो जन इस शब्द का आरत होता है व्यक्टी तो उसके आगे प्रिफिक्स लगा दिया जाए विशेशन लगा दिया जैसे राजन राजन मतलब जो व्यक्ति राजा है राजन या दूसरा एक शब्द गीता में आता है जन अधीप ऐसा जन ऐसा व्यक्ति जो अधीपती है जन धीप जो अधिकारी व्यक्ति है उसको जन अधीप कहा जाता है और दूसरा एक prominent class गीता में आपको दिखेगा बहुत ज्यादा चिंता गीता में दिखाई देती है और इन दोनों वर्गों का पालन करने वाला जो होता है उसे कहा जाता है जन अर्दन मतलब जन का जो रखवाला है पालन पोशन करने वाला है उसे कहा जाता है जनार्दन तो अर्दन इस शब्द के दो अर्द है एक आता है वर्धन मतलब जो बढ़ाता है जो प्रजा के पालन पोशन की जिम्मेदारी लेके उन्हें बढ़ाता है उसे कहा जाता है जनार्दन दूसरा एक अर्थ जनार्दन का भी होता है माने जो मारता है जैसे हम कहते है कालिया मर्दन उसमें भी अर्दन आता है उसमें मारने की वीदी है तो जनारदन के दो अर्था है एक जो पालन पोशन करता है रक्षन करता है वो भी जनारदन है और जो दुष्टों का समार करता है वो भी जनारदन है तो ये दो शब्द यहाँ पर गीता में कई बार अरजुन भगवान के लिए प्रयोग करते हैं तो अर्जुन भी भगवान का ही मूड लेकर भगवान की ही सोच लेकर गीता में जो भी प्रश्न पूचे है तो वो जन सामानने के हिसाब से पूचा गया है ताकि इन लोगों का भला कैसे हो ये अर्जुन चाहते हैं जोकि भगवान का भी बाव वही है अर्जुन को तो सिर् निमित्त बनाया है गीता का पड़ाने के लिए तो जैसे छटे अध्याय में अर्जोनेक शब्द इस्तमाल करते जहाँ पर भगवान अश्टांग योग की विदी बताते है जब मन नियंत्रण के लिए भगवान अश्टांग योग की विदी बताते है आपको जंगल में जाना है कुशा ग्रास आपको डाल कर वहाँ पर बैठना है आपकी पीट की जो हड़ी है वो स्ट्रेट होनी चाहिए अभी हम लोग देख रहे कि धीरे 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 आदे गंटे में लोग तो इतने सारे नियम भगवान छटे अध्याय में आश्टांग योग के माध्याय में बताते है ब्रह्मचारिय का व्रत उसे पालन करना पड़ता है अभी पहले तो लोगों को पता ही नहीं होता है कि ब्रह्मचारिय क्या है उनको लगता है कि मंदिर में जो रहते है वो ब्रह्मचारी बाकी ब्रह्मचारी का पालन किसी को नहीं करना है तो ब्रह्मचारी वरत योग की कोई भी प्रणाली ब्रह्मचारी के बगेर हो ही नहीं सकती आप आश्टांग योग ले लिजे, ज्ञान योग ले लिजे, ध्यान योग ले लिजे, कोई भी योग की विदी ब्रह्म जरे के पालन के बगएर नहीं हो सकती। तो इतने सारे नियम जब भगवान देते हैं, तो अरजुन फिर थोड़ा थोड़ी दे रुख जाते हैं, फिर अरजुन भगवान को बुचते हैं कि ऐसा जो आपने बताया है, वो सब अच्छा है, लेकिन वो एक शब्द इस्तमाल करते हैं, सामियन मदुसूदन, सामियन मतल तब ऐसा कोई उपाय बताये, जो जन सामान्य के लिए, सामान्य लोगों के लिए इस्तमाल किया जा सकता है, ऐसी विदी बताये, जिसके माध्यम से सामान्य लोग भी आपको प्राप्त कर सकते हैं, सामियन मदुसूदन, तिर कहापर आगई बात, कि जन साधारन, अभी कित ये वहाँ पर कुशा की जो चटाई है वो डालनी है फिर वहाँ पर सीधी पीट करके बैठना है आपके नाक की तरफ देखना है फिर कौन से नाक से सास अंदर गई कौन से नाक से सास बाहर आई कितने लोग कर पाएंगे इस विदी को मुश्किल है कर सकते हैं न करने की बात लेकिन मुश्किल है सबको नहीं जमेगा इसलिए अर्जुन पूछते कि जन सामाने के लिए क्या अच्छा है ये आप मुझे बताईए और फिर अर्जुन के प्रशनस को भगवान उत्तर देने की शुरूआत करते और फिर ये जो आत्मा का ग्याने वो बताते है इसके लि यहाँ पर जाती बात कर तो कोई विश्य आता ने क्यों नहीं आता क्योंकि गीता की शुरूआती आत्मा और शरीर के भेज से होती है तो दो तरह के स्वधर्म यहाँ पर भगवान दूसरे अद्ध्य के 31 श्लोप में बताते है स्वध थोड़े सब लोग आ गया जी पीछे अभी कई वसारे भक्तान है यहाँ पर काफी जग है आगे तो दो तरह के धर्म भगवान बताते है स्वधर्म मापी चावेक्षम नविकम पितु मरसी तो शरीर का अपना एक स्वधर्म है और आत्मा का अपना एक स्वधर्म है तो फिर यहाँ पर जो व्यक्ति स्वध माने खुद को क्या पहचान करता है वो खुद को शरीर मानता है या खुद को आत्मा मानता है इसके उपर से उसका स्वधर्म तै होता है और जब वो स्वधर्म उसका तै होता है तो फिर स्वधर्म समझ के क्या करना है हमको? स्वधर्म समझ के हमें हमारे स्वभाव तक पहुचना है स्वधर्म से लेकि हमको कहा जाना है हमारे स्वभाव तक जाना है तो अब प्रश्ण यह आता है कि हमारा उरिजिनल स्वभाव क्या है तो यह गीता के तिसरे हाद देक नवशलोख है अमें इसको दोर आएंगे यत्न्यार्थात कर्मनोन्यत्र लोकोयम कर्म बंदन तदर्थम कर्म कांतेया मुक्त संग समाचर यत्न्यार्थात कर्मनोन्यत्र लोकोयम कर्म बंदन तदर्थम कर्म कांतेया मुक्त संग समाचर यत्न्यार्थात कर्मनोन्यत्र लोकोयम कर्म बंदन तदर्थम कर्म कांतेया मुक्त संग समाचर तो इस लोग में भगवान बताते है ये दो शब्द में ने लाल अक्षर में मार्क किये और दो हरे अक्षर में किये तो यहाँ पर भगवान बताते है यतने अर्थ मतलब अर्थ मतलब जिसको हम valuable समझते हैं कीमती समझते हैं तो यग्य को हम कीमती समझते हुए, यग्य के लिए जब हम कार्य करते है, तो क्या होता है? मुक्तसंग, लालक्षर में दोनों किए, दूसरी जगे, यहाँ पर अन्यत्र कर्म कहा गया है, मतलब यग्य की एक परिभाषा गीता में ये भी दी गई है यग्यो वई विष्णू भगवान विष्णू के लिए जो कुछ भी किया जाए उसको यग्य कहा जाता है मतलब हम जब कोई कार्य भगवान विष्णू के लिए करते है बगवान कृष्ण के लिए करते है बगवान राम के लिए करते है तो उसे यज्य कहा जाता है यहाँ तक कि अगर आप संतान उत्पन्न करे बगवान के सिवा के लिए यह पुत्र में यह पुत्रे में जन देता हो तो वो भी यग्य कहलाता है इसके 28 प्रकार भगवान आगे के श्लुकों बताएंगे 28 तरह की यग्य है तो यग्यो वई विश्णू भगवान के लिए जो कुछ किया जाए उसे यग्य कहा जाता है और दूसरा एक है अन्यत्र मतलब जिसमें स्व अर्थ है तो भगवान क्या कहते है लोकोयम कर्मबंदन तो ऐसा व्यक्ति इस कर्मबंदन के फास में अटक जाता है तो स्वग की जो परिबाशा है पहले उसे हमें समझनी होगी जब व्यक्ति खुद के लिए करता है तो अटक जाता है लेकिन यज्य के लिए करेगा विष्णु के लिए करेंगे कृष्ण के लिए करेंगे तो वो मुक्त हो जाएंगे इस कर्मबंदन से तो पहली बात हमको यह समझना है कि यह नियम है भगवत गीता एक नियमा वली है इसमें दुनिया में जितने सारे नियम लागु होते वो नियम यहां पर दिये गए है तो यहां पर भगवान बताते हैं कि अगर इस श्रिष्टी को आनंद पूर्वक चलाना है यहां पर सारे जितने लोग रहते हैं उनको आनंद पूर्वक रहना है तो उनको कुछ सोशल है, मॉरल है, इतिकल है, ऐसे कोड ओफ कॉंड़क जिसको हम कहते हैं कि यहाँ पर रहन सहेन के भी नियम है, उन नियमों का पालन करना पड़ेगा, ताकि सारे लोग यहाँ पर आनंद पूर्वक रह सकते हैं, यह नियम है, यहाँ की नियमा वली, जैसे हम देखते हैं कि निसर्ग का क्या नियम है, कि बच्चे को जन्म कौन देगा, माता ही बच्चे को जन्म देती, कभी देखा है पिता ने जन्म दिया है, नहीं, कभी लगता है पिता को कि नहीं, मैं भी ट्राइल लेना चाहता हूँ एक बार, लगता है ऐसा ने क्यों दर्द होता है लेकिन इत्यास में एक ऐसी गटना है जहापर एक पुरुष ने एक पुत्र को जनम दिया है ये राजा मामधाता की कता आती है महावरत में तो राजा मामधाता की जो पिता है तो उनको एक शक्तिशाली पुत्र की जरूरत होती है तो जो यग्य का फल है वो एक मटके में भर कर रखते हैं तो रात में अभी वो बहुत थके हो है क्योंकि यग्य के लिए उन्होंने तपस्या की है तो तपस्या की है तो शरीर थक जाता है तो थके हो वही सो जाते हो तो रात में आचारुक उनको बहुत प्यास लगती है तो प्यास लगती है तो वो आश्रम में ढूंटे यहाँ आवा कि कुछ मिलेगा पीने के लिए उनको मटके दिखते हैं उनको लगता है इसमें पानी है तो पानी समझके वो पी लेते हैं और जब वो पी लेते हैं तो दूसरे दिन उनके गुरु डून्टे किया रहे, यह मटके कहा गए, तो राजा कहता है कि मैंने तो पी लिया इसको, पानी समझ के, तो रहे यह तो मैंने आपकी पत्नी के लिए बनाया था, जिसके मात्यम से उसे एक पुत्र की उत्पत्ती हो, तो भी अभी क्या करेंगे, तो भी अभी नौ मैने रुको, तो नौ मैने के पश्यार, जब वो एक दिन रात में सोय रहते हैं, तो उनके राइट साइड, जहापर पेट होता है, तो वहाँ से एक बच्चा पेट भढ़ कर बाहर आता है, और जैसे वो बाहर आता है बच्चा, तो वो रोने लगता है, बड़ा शक्तिशाली पुत्र होता है, और ये अभी उसको लेबर पेन कहेंगे या क्या कहेंगे पता नहीं, लेकिन राजा थक्या वाई सोय रहते, तो वो बच्चा भूख से पीडित होता है, तो फिर सब लोग देखते के रहें, इस बच्चे को अभी दूद कोन पिलाएगा, अभी बच्चे को दूद की जरूरत है, तो वहाँ पर इंद्रा आते, वो बच्चा इतना शक्तिशाली होता है कि उसको देखने के लिए इंद्रा आते, और फिर तब इंद्रा कहते है, माम धाता, माम धाता, अंगुटा नहीं दिखा थे, यह कोई WhatsApp का साइन नहीं, तो कहते हैं माम धाता, यह बच्चा मेरा अंग अंगुटा क्यों चूजेगा, क्या आता अंगुटे से, कुछ आता है, अपने ट्राइल क्या होगा बच्पन, कुछ आता है, तो उसने क्यों दिया उसका, क्योंकि इंद्रा के अंगुटे हाथ से अमृत का स्त्रा होता है, इसके लिए वो माम धाता, माम धाता, यह बहुत शक्तिशाली होता है तो निसरगा के कुछ नियम है इस तरह से लेकिन यह बहुत रेर केस ही है ऐसे आपको जेनरिक नहीं दिखेगा सबके साथ नहीं दिखेगा तो नियम जब हम पालन करते है तो यह जो श्रिष्टी है वो आनंद पूरवक चलती है इस समाज में सुधार लाते है यह समाज का विकास होता है लेकिन कई बार क्या होता है कि जैसे दो लोगों से कहा जाता है बहुत सावदान रहना चाहिए एक होते डॉक्टर और दूसरे होते वकील दोनों अभी डॉक्टर साड़े चार साल पढ़ाए करते है वकील चार साल पढ़ाए करते है लेकिन चार और साड़े चार साल बाद पुछो कि अभी आप क्या कर रहे है तो बलते प्रैक्टिस कर रहे है मतलब साड़े चार साल पढ़ने के बाद भी की Gradeा पर किब्रेटर हम पर क्या करते लों the doctor हम पर क्या गत क्या प्रेक्टिस का गृण्ट उसे साफ़ता नहां जार तो इनका धर्म जैसे विद्यारती का धर्म क्या है पढ़ना डॉक्टर का धर्म क्या है treatment करना है, तो धर्म इस शब्द का अर्थ हमको पहले समझ लेना चीए, तो ये आता है ध्र, ध्र इस मूल शब्द से धर्म इस शब्द की रचना होती है, तो ध्र का मतलब है धारन जो करता है, तो इस धारन के विशे में एक बात कही जाती है, कि धारन मतलब सिर्व उसको को धारन करती है, धारन करने के पश्याद उसकी जिम्मेदारी भी बच्चे को बढ़ाने की उमा पराती है, तो धर्म की व्याक्या में जब धारन आता है, तो धारन के साथ उसकी जिम्मेदारी भी आती है, और जब समाज के लोग अपनी अपनी जिम्मेदारी को जब ठीक स निभाते हैं, तो किया होका है? समाज की परगती होती है. तो लोग ये प्रेशना पूछते है कि अगर मैं समझे एक विकती ने अपनी जिम्मेदारी का टीक से पालन नहीं किया, तो क्या हो? भालिवी ये निम्याद में लोग सारे अपनी जिम्मेदारी का पालन अच्छी तरह से कर रहे हैं एक वेक्ति है जो नहीं करेंगा क्या फरक पड़ता है तो निसर्ग में ये एक butterfly effect जिसको क्योस धेरी कहा जाता दिखता है अभी हम लोग ने तितली देखिए पहले तितली जब punk भड़ पड़ाती है तो क्या होता है कुछ नहीं होता है अगर मैं कहूं कि टितली ने यहां पर पंक भड़ पड़ाया और South India में सुनामी आई कैसा लगना नहीं यह मेरा थेरी नहीं है यह scientific थेरी है और यह प्रूव किया गया है कि जब एक butterfly टितली अपना punk भड़ पड़ पड़ाती है तो वो एक punk की पीछे दूसरा punk जब पड़ पड़ाती है तो उसका एक reaction भी आता है मतलब हवा में जब वो punk पड़ पड़ाती है तो हवा में कमपन तैर होता है तो यह कमपन का जो cumulative effect है तो वो कही पर जाकर tsunami भी बन सकती है इसको कहा जाता है chaos theory butterfly effect इसको कहा जाता है तो उसी तरह से जैसे एक तितली अपने सिर्फ पंक्य पड़ पड़ाने से निसर्ग में इतना बड़ा बदलाव ला सकती है एक क्रिया से इतना बड़ा बदलाव ला सकती है उसी तरह से एक विक्ति अगर गलत काम करे निसर्ग में तो वो भी निसर्ग में तहल पहल मचा सकता है जैसे ये उधारा नाम ने बहुत बार सुना दुरो महाराज की कता में दुरो महाराज ने इतनी कठोर तपस्या की छे महीने अश्टांग योग की विदी का उन्होंने पालन किया और छे महीने में उन्होंने क्या किया अश्टांग योग की विदी को पूर्ण तरह आत्मसाथ किया और अपने शरीर के जितने भी नौ द्वार है नौ छिद्र है उनको बंद कर दिया और जैसे ही उन्होंने बंद कर दिया तो सारे जो श्रिष्टी की हवा है वो बंद हो जाती है एक विक्ती का कारिया देखिए एक विक्ती ने तपस्या की तो पूरे श्रिष्टी की हवा बंद हो जाती है तो इससे ये पता चलता है कि कोई विक्ती कोई अच्छा काम करे गलत काम करे तो दोनों पर ऐसा प्रभाव पढ़ सकता है कि शृष्टी में उसका तहस नहस भी हो सकता है जैसे जब हिरन्य कष्वपू तपस्या करता है तो क्या होता है इतनी उश्नता निर्मान होती है शृष्टी में कि सारे देवी देवता की सास घुटने लगती और फिर वो ब्रह्माजी के पास जाते है, फिर वो गासे हो, ब्रह्माजी आते है और उनको वर्दान देते हैं, तो एक व्यक्ति का कार्य ऐसा भी हो सकता है, जिससे पूरे श्रिष्टी में तहल चलो है, इसका अगर छोटे प्रमाण में हम उधारन ले, तो जैसे घर में के सारे काम काज रुख जाते हैं, रुख जाते हैं कि नहीं, एक व्यक्ति है, उसने अपना काम नहीं किया, क्या हुआ, घर रुख गया, फिर आपकी सुबह की चाय भी रुख जाती है, आपका टिफिन रुख जाता है, एक व्यक्ति का काम, तो उसी तरह से अगर ऑफिस है आफिस में आपका प्यून है अगर प्यून नहीं आता है क्या होता है आफिसर जाते फाइल लेकर होता है कई बार लेकर भी जाना पड़ता है क्योंकि प्यून आया है तो एक वेक्टिय अपना काम ठीक से नहीं करें तो पूरे आफिस में तहल चल मज़ जाती है तो एक गलत कार्य अगर कोई वेक्टी कहता है कि मेरे एक गलत कार्य से क्या फरक पड़ेगा तो बहुत फरक पड़ता है जैसे हमने दुरूव और इर्नकिशुप के उधरन से देखा इसकी लिए समाज को अगर आनंद पुर्वक बढ़ना है आगे चलना है तो उसकी लिए क्या देखा हमने कि हमें सहयोग की भावना की जरूरत है जब सहयोग न होते हुए वहापर वियोग आ जाता है तो समाज में क्या हो जाता है अर्त से लेकर स्वार्त की तरफ समाज बढ़ने लग जाता है और ऐसा जो समाज है वो बहुत गातक समाज बन जाता है एक चोटे से वीडियो से हम देखते है तो उसको रूडल्स उसने देखा कि कुट्टे ने काह लिया तो वो क्या दिखा रहा है कि नहीं अभी मैं तुमको दूंगा तो वैसे ही समाज में क्या होता है कि जब लोग स्वार्त में उलज जाते अपने आप में उलज मुझे जो चीज़े अच्छी लगती है वही मैं करूंगा बाकी लोगों का मुझे पता नहीं तो समाज में क्या होता है समाज का विनाश शुरू हो जाता है तो आजकल जितने भी हम कारे करते हैं उसमें कही न कही हमारा कुछ थोड़ा सा स्वार्त तो जरूर रहता है जैसे एक लड़का होता है उसका नाम राजू होता है तो जब खेलने के लिए जाता है तो वो उनके ग्राउंड के पास में एक घर होता है तो वहाँ पर एक बुड़ी नानी रहती है तो वो रोज उसको एक काजू देती है तो वो रोज काजू खाता है तो ऐसा महीना भीग जाता है तो राजू को समझता है ने कि यार ये मेरे सो इतना प्रेम क्यों करती है तो वो जाके ओ नानी को पूछता है कि नानी तुम मुझे इतना प्रेम क्यों करती हो रोज मुझे एक काजू देती हो तो बनती है नहीं वैसी बात नहीं है क्या है मेरे दाथ नहीं है तो मुझे चॉकलेट बहुत पसंद आता है तो चॉकलेट जो है ये काजु उसके अंदर होता है और उपर चॉकलेट हो तो मैं चॉकलेट खा लेती हो काजु तो आजकल हम जो भी कारे करते हैं उसमें क्या होत लड़की उसकी जब शादी हो जाती है और फिर उसे वो एक बेटे को जनम दीती है तो वो माता का कहना ऐसा था डॉक्टर्स को कि मेरा जो बेटा है मुझसे बात नहीं करता ज्यादा या मुझसे उत्रा गुल मिलकर नहीं रहता है तो फिर वो डॉक्टर्स ने कही रिसर्च क करना था तो सीए करना था तो ये थर्ड येर में जब थी सीए के तो इनके पिता जी ने देखा कि एक बहुत अच्छा रिष्टा आया है इसके लिए और फिर उस लड़की को उसने खा कि तुम क्या करो शादी कर लो शादी के बाद तुम सीए करते रहना तो उसकी तो इच्छा थी नहीं लेकिन घरवाले ने उसको फोर्ज किया तो उसने शादी कर ली शादी कर ली फिर जब शादी हो जाती है तो कितना भी आप चाहे पड़ाई ये बहुत दूर का विशे हो जाता है तो अपने घर के कामकाज में इतनी उलज गई लेकिन उसकी आसकती थी कि नहीं मुझे सिये करना है मुझे सिये करना है तो आसकती उसकी उसकी सिये की डिगरे से बहुत थी तो उतने में फिर साल सवा साल हो गया फिर वो घरववती हो गई घरववती हो गई तो फिर उसको लगा क्या बतों में जीवन में कभी सिये नहीं बन पाउंग तो उसका जो भी नेगेटिव एमोशन था, एक है उसकी इच्छा, एक है वो बच्चा उसके गर्ब के अंदर है, तो उसकी जो स्वा की इच्छा थी, वो उस बच्चे पर अभी इतनी हावी होगे, जिसके कारण वो कई बार उस बच्चे की तरफ दुरलक्ष करती थी, अरे इसकी हो जैसे हो गया, इसकी हो जैसे हो गया, वो बच्चा बहार आया, तब भी उसकी वही रहा थी कि बच्चे की वज़े से मेरा करियर हो गया, बच्चे की तो स्वाबा भी उसके जो विचार सरनी थी, उसका प्रभाव उस बच्चे पर हुआ, और फिर जैसे वो कि अरव बति है कि क्या कि अकुद के बारे में विचार करना önविर करना स्वार्थ के बारे में विचार गलत है क्यों pien है इसके तीन भाग德 पहले बाग में अमने देखा कि क्यों कि हम एक दुश्रे पर आशृत है निर्बर है तो हमें सहयोग करना होता है दूसरे सेटिंग में हमने देखा कि कोई विक्ति सिर्फ खुद के लिए जीता है तो क्या वो अच्छा है और फिर जो विक्ति आत्म के इंदरी जीवन जीता है उसकी लक्षन हमने देखे और आज के सिटिंग में हम देखेंगे कि यह जो आत्म केंदरी जीवन है उससे अगर हमें बाहर आना है तो हमें क्या करना होगा तो जैसे हाली में हमारे आशरम के breakfast में उन्होंने पास्ता बनाया था पास्ता नूडल्स जानदे आँ तो अगर आप पास्ता या नूडल्स खाएंगे तो उसका अपना खुद का कोई स्वाथ नहीं होता है मैगी नूडल्स खाया होगा आपना कच्छा मैगी नूडल्स खाया है मतलब खाली उसको उबाल के फिर जाएगा अच्छा लगता है नहीं क्योंकि उसका अपना कोई स्वाथ नहीं है तो मैगी नूडल्स का स्वाथ किस से आता है मैजिक मसाले से आता है जब मैगी बहुत पॉपिलर था तो कई लड़किया अपने सीवे में लिखती थी कुकिंग होबी तो मैगी बंद हो गया तो होबी भी बंद हो गया अभी रामदेव बाबा आए शेवे इंग्ड़े से तो अभी फिर से चलोगे कुकिंग होबी तो मैजिक मसाले की वजय से उसमें टेस्ट आता है नूडल्स का अपना कोई टेस्ट नहीं है उसी तरह से गीता में जितने भी सारे योग पद्दती दी है उसका अपना कुछ टेस्ट नहीं है उसमें जब तक आप कृष्ण नाम का मैजिक मसाला नहीं डालेंगे कोई भी योग पूर्ण नहीं होता है हर योग का उद्देश है भगवान कृष्ण को जानना पहचानना और उसके साथ सम्मंद प्रस्तापित करना यही योग का उद्देश है इसके लिए अध्यात्म जब हम कहते हैं तो किसी भी तरह का अध्यात्म भगवान श्री कृष्ण को जाने बगेर पूरा नहीं होता है व्यास उच्चिष्टम जगत सर्वम जितना भी ज्यान है वो भगवान व्यास देव का उच्चिष्ट है और पंद्रावे अध्याय में व्यास देव क्या कहते हैं यहाँ पर गीता में भगवान क्या कहते हैं सारे वेदों को पढ़कर किसको जानना है वेदेश्च सर्वेर अहमेव वेद्या वेद्या मतलब जानना किसको है मुझे ही जानना है किसी भी योग की प्रणाली को करने के पश्चाद हमें भगवान कृष्ण तक ही पहुचना है इसके लिए जब तक कृष्ण नहीं है वो अध्याग्म किसी काम का नहीं है या अधूरा है काम का नहीं मने वो अधूरा है इसके लिए हम आज तीम मुद्दे लेंगे एक है स्वभाव, एक है स्वधर्म और एक है स्वअर्थ तो जैसे हमने विशे की शुरुपात की थी कि क्या स्वार्ती होना, खुद के बारे में सोचना गलत है क्या तो पहले तो हमें इसके लिए स्वा की परिब़ाशा को समझना होगा तो तीन चीजों को स्वव कहा जाता है एक तो शरीर को भी स्वव कहा जाता है मन को भी स्वव कहा जाता है और आत्मा को भी स्वव कहा जाता है तो शरीर का धर्म अलग है स्ववधर्म और आत्मा का स्ववधर्म अलग है तो ये मान्यता जैसी होगी जिस व्यक्ति की उस तरह से इसकी परिभाषा बदलती है जैसे शरीर का जो धर्म है शरीर की जरूरते अलग है आत्मा की जरूरते अलग है तो धर्म इसकी जो व्याक्या हमने देखी तो उसमें कारिय भी आता है लेकिन कैसा कारिया जो जिम्मेदारी पूर्ण कारिया है तो पहले भाव तयार होता है भाव के पश्चाद धर्म आएगा और धर्म के पश्चाद अर्थ क्या है ये उसकी व्याख्या तयोग की जाती जैसे बागवत के 11 वे सकंद में ये पिंगला नाम की एक वहिश्या है उसकी कता आती है तो पिंगला आईए पेशे से वहिश्या है अब भी जब हम कहते हैं कि वह वहिश्या है तो उसका भाव क्या होगा उसका भाव यही होगा कि स्वह क्या है वो शरीर खुद को मानेगी बड़ा बड़ा है तो उसका भाव क्या होगा कि मैं शरीर हूँ तो जब भाव तयार हो गया तो उसका धर्म क्या आएगा उसका कारे क्या आएगा कि दूसरों को कार्य करके अपने शरीर के माद्यम से सुख प्रदान करने यह उसका हो गया धर्म अतलब जो भी कारिय वो करेगी और जब भाव आ गया भाव से धर्म तय हो गया और जब धर्म तय होता है तो अर्था आता है तो उसका अर्थ क्या है कारिय करके क्या प्राप्त करना चाहती है पैसा ठीक है तो भाव पहले तयार होगा उसके बाद धर्म मिश्यत होता है उसके बाद अर्थ वो प्राप्त क्या करना चाता है ये कार्य करके उसका निर्धारन किया जाता है तो हमको पहले अभी ये समझना होगा शास्तर के माद्यम से कि हम स्वार्थी होना ये नैचरल है कि अनैचरल है ये कब से शुरू हुआ बच्पन से कितने लोग बच्पन से स्वार्थी थें सभी थे कभी सोचा बच्पन में किया रहे बाजी वाला लड़का भूका है दूद पिलाओ नहीं, हम खुद ही पीते गए, पीते गए, दूसरों से सिवा स्विकारते गए, स्विकारते गए तो ये कब से है, इसको हमें पहले समझना होगा तो ये बहुत एक मतवकुर्ण श्लोक है, जो गीता में कई बार दोहराया जाता है प्रभपात भागवत में से कई बार लिखते हैं, ये एक बहुत प्रचलित श्लोक है गीता का ये सात्वय अध्याय का सत्ता विश्वा श्लोक है, तो इसको थोड़ा सा हमको समझना होगा इच्छाद्वेश समुत्तेन द्वन्व मोहेन भारता तो हम शास्त्र में पढ़ते कि छे तरह के रस है, कौनसे कौनसे रस है छे तरह के? आम का रस, निम्मू का रस, कौनसे छे रस है? छे रस माने छे तरीके से जहाँ पर भगवान से आदान प्रदान किया जाता है, उसको रस कहा जाता है तो वातसले रस है मतलब माता पिता और भगवान मतलब भगवान के माता पिता बनकर भी भगवान की सेवा की जाती है फिर एक साख्य रस होता है जहां मैतरी का भाह होता है तो ऐसे जो छे रस है उनके माध्यम से भगवान से आदान प्रदान किया जाता है अध्यात्मिक जगत में क्या होता है कि ये सारे रसों का जो आदान प्रदान होता है उसका केंद्रबिंदू भगवान कृष्ण है लेकिन जब हम देखते हैं कि ये सारे रसों का आदान प्रदान सिर्फ भगवान के साथ ही हो रहा है तो मन में एक स्वाबाविक गिरिती से इ प्रदान का केंदर बिंदू कोन होना चाहता है मैं तो यहाँ पर इच्छा की निर्मिती होती है और जब इच्छा निर्मिती होती है तो दूसरा शब्दा आता है द्वेश तो फिर द्वेश होने लगता है कि सिर्फ भगवान ही क्यों मैं क्यों नहीं उनके जैसा बन सकता तो जब ये दो भाव आते है तो क्या होता है द्वन्द्व तो हमको कैसी दुनिया में बेजा जाता है ऐसी दुनिया में बेजा जाता है जहाँ पर द्वन्द्व है द्वन्द्व मतलब क्या यहाँ पर सुख है दुख है यहाँ पर कभी खुशी कभी गम कभी धूप कभी च तो पहले हम लोग क्या करते थे जैसे नवेश लोग में हमने देखा पहले हम यज्य कर्म करते थे भगवान के प्रित्यारत जब हम अध्यात्मिक जगत में थे तो सारी चीजे वो भगवान के लिए करते थे और अब हम किस के लिए कर रहे हैं सारी चीजे खुद के लिए तो जब खुद की लिए कोई चीज करने लगते हैं तो क्या होता है? हम कर्म बंदन में अटक जाते हैं. तो बंदन क्यों? जैसे कोई लड़का है, वो जब घर पर होता है, तो घर पर कोई नियम होते हैं, वो कुछ भी करें, उसको कोई दंड नहीं मिलता है, उसकी पिता जी उसको माफ कर देते हैं. लेकिन जैसे ही वो लड़का होस्टल में जाता है, जुक एको एक हैं, जुक रखाने हैं, जुक भी करें, जुक वो जाता हैं, जुक पिता हैं, तो जैसे ही वो लड़का ऑस्टेल में जाता है तो क्या होता है? कि वहाँ पर नियम आ जाते है तो जैसे ही वो लड़का होस्टेल में जाता है तो उस पर सारे नियम उस पर लागू हो जाते है हरे खर्ष्णा, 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 हरे खर्ष्णा हुआ चिए बैस होना है तर छचता को इंप को अझा हुआ अधर स्क्राभ आई एपकल आई इस डस्कार इस कर समय एफ एफुश्णा हाव इस ना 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 Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna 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 Krishna, Krishna Hare, Hare Hare Rama Hare Rama Rama, Rama Hare, Hare Hare Krishna Hare Krishna Krishna, Krishna Hare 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 Lama Hare Lama Vamo Vamo Hare Lama Hare Kri 分ak Hare Krishna Hare Krishna Krishna, Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rāma, Hare Rāma, Rāma Rāma, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare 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 Rāma, Hare Rāma, Rāma Rāma, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare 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 Rāma, Hare Rāma, Rāma Rāma, Hare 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 Krishna, तो जैसे वो बच्चा घर पर होता है तो उसके नियम नहीं होते लेकिन जैसे वो घर से बाहर जाता है कॉलेज के लिए होस्टल में जब रहता है तो आपर नियम उससे लाग हो जाते हैं तो उसी तरह से यहाँ पर जब जीव आता है भगवान को छोड़कर तो यहाँ पर यह जो दुनिया है यह नियमों की दुनिया है यहाँ पर उसे नियमों का पालन करना पड़ता है चुकि वो एक इच्छा लेकर आया है तो इच्छा क्या लेकर आया है कि मुझे भगवान की तरह भोकता बनना है नियंतरक बनना है सारी चीजों का मैं नियंतरक बनना चाहता हूँ तो यहाँ पर जितने सारे लोग आए वो यही दो इच्छा लेकर आए तो जब सारे लोग एक ही इच्छा लेकर आए तो उसकी इच्छा पूरी करने के लिए उसे वो स्वतंतरता जगे दी जाती है तो इसके लिए यहाँ पर अगर सब लोगों को अपनी अपनी इच्छा को पूरा करते हुए रहना है आनन पुर्वक तो नियमों की यहाँ पर जरूरत पड़ती है तो फिर प्रशन यह आता है कि क्या खुद के लिए कार्य करना गलत है तो नहीं बिलकुल नहीं यहाँ पर खुद के लिए कार्य करना जरूर गलत नहीं है क्योंकि सारे ही लोग यहाँ पर खुद की इच्छाव को पूरा करने के लिए आते हैं लेकिन हम यह बूल जाते हैं कि जब हम यहां पर आते हैं तो सारी जो चीज़े यहां पर हमें दूसरों से मिलती हैं तो खुद के लिए काम करना गलत नहीं गलती कहा है वो अभी यहां पर हम इस लोक से देखेंगे जैसे कोई व्यक्ति होता है ओफिस में काम करता है तो जब ओफिस में काम करता है तो उसको टेबल दिया जाता है खुर्शी दी जाती है लैपटॉप दिया जाता है उसको सारी facilities दी जाती है तो उसे ये सारी facilities क्यों दी जाती है तो ये मानना कि ये सारी चीजे मेरे लिए है ये मान्यता गलत है वो खुद के लिए लेना गलत नहीं है लेकिन ये मानकर चलना कि ये सारी चीजे मेरे लिए है ये प्राब्लम है तो इस लोग से हमको क्या समझना है कि खुद के लिए हम कारिय कर सकते हैं लेकिन ये कारिय करने के लिए जितनी सारी facilities हमें दी है वो हमारे लिए नहीं है कारिय करके उस कारिय से जो भी उत्पन्न होगा उसे हमें दूसरों की सेवा में लगाना है इसके लिए कही बार भर बागत ये प्रश्य पूछते हैं कि पति के लिए पत्नी और पत्नी के लिए पत्नी पत्नी के लिए बंदन का कारन है नहीं ऐसा नहीं जब पत्नी ये मानता है कि ये पत्नी मेरे लिए है और पत्नी जब ये मानती है कि ये पत्नी मेरे लिए है तब बंदन होता है मानने से बंदन होता है इस्तवाल करने से बंदन नहीं होता तो बंदन की जो क्रिया है वो मांसिक स्थर पर है जब कोई व्यक्ति मान कर चलता है तब बंदन होता है उस चीज को लेने से उसका इस्तवाल करने से बंदन नहीं होता जैसे कंपनी में जब कोई व्यक्ति काम करता है तो काम वो कंपनी के लिए करता है उसके बदले में उसे क्या मिलता है सैलरी सैलरी खुद के लिए होती है सैलरी कंपणी के लिए नहीं है वैसे ही यहाँ पर जब कोई चीज हम استعمال करते है तो वो जो चीज है वो हम गवर्मेंट से लेते हैं कंपणी से लेते तो उसका जो फाइदा है वो गवर्मेंट के लिए या कमपनी के लिए होना चीए उसके बदले में हमें क्या मिलता है वेतन मिलता है वैसे ही जब हम कहते हैं कि कर्म योग है तो कर्म हमें भगवान के लिए करना है और योग जो है वो हमारा वेतन है योग माने कर्म करने के पच्चा जो भगवान के साथ हमारा संबंद जूड़ता है उसे कहा जाता है योग तो जैसे कोई व्यक्ति काम करता है कमपनी के लिए उसको मिलती है त्वनखवा उसी तरह से कर्म किये जाते है समसार के लिए जहां पर हम रहते है उसके बदले में हमें क्या मिलता है वेतनी रूप में वो योग वो जो जोड़ना होता है भगवान के साथ वो विधी उसे प्राप्त होती है तो ये सबसे पहला मुद्दा है जो हमें समझना है कि मानने से बंदन होता है उस चीज को इस्तमाल करने से या प्राप्त करने से नहीं होता है जैसे कोई बाइंक में कैशियर होता है То कैशियर का काम क्या है? पैसे देना वो ये मान कर नहीं चलता कि जब मैं 1000 रुपे दूँगा तो 10 रुपे मेरे लिए रखूँगा तो वो चोरी हो जाती है 10 रुपे की उसी तरह से ये सारी चीज़े है वो समसार में किस के लिए दी गई है दूसरों की मदद करने के लिए दी जाती है उसमें अगर कोई चीज़ हम खुद के लिए रख लेते है तो फिर वो चोरी कहलाती है जिससे बंदन होता है इसके लिए योग का मतलब क्या है कि हमें भगवान के साथ जोड़ना है लेकिन कैसे जोड़ना है बिना किसी अभिलाशा से कुछ पाने की अभिलाशा जहां पर है वो योग कर्म योग नहीं कहलाता इसके लिए अगर हमें यहां से बाहर निकलना है इस कर्म बंदन से तो उसके लिए सबसे आसान तरीका भगवान ने क्या दिया है हमें कर्म योग की विदी है कर्मयोग में मतलब ऐसे कर्म करना जिससे कोई बंदन हमें उत्पन्दन हो जो सिर्फ दूसरों के लिए हो उसे कहा जाता है कर्मयोग तो कर्म योगी को ने जिसमें स्वार्त की कोई भी इच्छा नहीं है जिसमें कोई भी स्वार्त नहीं जुड़ा है चिपा है उसको कहा जाता है कर्म योग वरना वो अगर कुछ भी इच्छा है तो वो सकाम कर्म में आता है और यही जो जिवन शहिली हमें दे जाती है कि सारी चीज़े खुद के लिए करना है, सब कुछ किसके लिए चाहिए, मेरे लिए चाहिए, तो यह हमारे बंदन का और हमारे विनाश्च का भी कारण बनता है, जैसे प्रभुजी एक बहुत सुन्दर उधारन शेयर कर रहे थे, जब वो गौवा गए थे, तो गौवा में उनके लेक्चर के बाद एक महीला उनसे मिलने के लिए आई, और वो महीला उनको खह रही थी कि, वो डिप्रेशन की एक बड़ी केस थी, तो उसका पूरा प्रभुजी ने स्टोरी सुना कि कैसे वो डिप्रेशन में गई, और कैस उसका पती से उसका जमता नहीं है उसके बच्चों से उसका जमता नहीं है और वो बहुत तांतनाव में रहती है तो प्रभुजी ने उनको एक बहुत सिंपल सुलीशन दिया प्रभुजी ने उनको कहा कि आप ऐसा कीजिए कि आप से एक सिर्फ छोटी से छोटी जो भी चीज बने वो कीजिए किसी और के लिए तो उनको लगा कि प्रभुजी कोई बहुत बड़ा सुलीशन देंगे तो उनको इस सुलीशन बहुत पसंद नहीं लेकिन फिर भी कहा है इसके लिए वो करने लग गई तो जब अभी क्या करेंगे छोटे से छोटा अब तक तो सारी चीजे है वो खुद के लिए किये तो उनकी जो काम वाली बाई थी वो काम वाली बाई का बेटा स्कूल में जाता था जो भी उनका मेडियों होगा और वो गरीब होने के कारण क्या था कि उस बेटे को उसे छोड़ने के लिए जाना पड़ता था बस के लिए उनके पास पैसे नहीं थे तो बस के लिए पैसे नहीं है तो छोड़ने के लिए देरी होती थी तो काम पराने के लिए देरी होती थी तो यहाँ घर के काम काज रुप जाते थे तो उसने पूछा उस कामवाली भाई से कि तुम इतना लेट की होती है तो उसने पता है कि बेटे को छोड़ने जाना पड़ता है और फिर लेट हो जाता है इसके लिए काम पैयाने में देरी होती है तो इसके लिए सुलूशन क्या है तो ये कामवाली बाई का जो बेटा था और ये मैडम थी उनकी जो बेटी थी तो मैडम की बेटी का स्कूल और ये कामवाली बाई के बेटे का स्कूल थोड़ी दूरी पर था तो फिर वो मैडम ने का कि ठीक है कोई बड़ी बात नहीं है कल से क्या करो मैं तुम्हारे बेटे को स्कूल छोड़ दूँ क्योंकि मेरी बेटी का स्कूल बात में आता है, तुम्हारे बेटे का स्कूल पहले आता है तो रोज वह क्या करने लग गई उस लड़के को, कामवाली बाई के बेटे को अपनी गाड़े में बिटाती थी, रोज स्कूल में छोड़ती थी और उसके बाद उसकी बेटी को छोड़ती अब ये क्या बहुत बड़ा काम है On the way ही है, वो काम कैसा है उसको कोई बहुत बड़ा उसके लिए करना नहीं पड़ा लेकिन सोचे इतनी छोटी सी चीज उसमें कोई स्वार्त की बहुना नहीं थी कि ये काम वाली बाई से मुझे कुछ प्राप्त होगा या मेरा दो काम ज्यादा करे या तीन काम ज्यादा ऐसी कोई बहुना उसमें नहीं थी एक छोटा निश्वार तक कार्य उसने किया और फिर एक महिने के पच्चा तो वो महिला ने प्रभुजी को फोन करके ये बता है कि मेरा जिवन पूरी तरह से बदल गया है कैसे बदल गया एक छोटा सा काम करके इतना बदला तो जब कोई व्यक्ति निश्काम भाव से किसी के लिए कार्य करता है तो अपने आप अंदर से एक संतुष्टी जागरुत होती है क्योंकि ये निसर्गत का नियम है यग्यार्था कर्मनो अन्यत्र जब दूसरे के लिए कार्य करते है तो संतुष्टी का अनुभव होता ही है जब वो महिला देखती थी कि काम वाली इतने आनंद से अभी घर का काम करती है पहले से कई ज्यादा काम करती है पहले से कई ज्यादा अच्छा काम करती है और खुश है जब उसके चेहरे की खुशी वो देखती थी तो वही उसके लिए एक बहुत बड़े संतुष्टी का अनुभाव कराती थी तो जब हम किसी के लिए निस्वारत भाव से काम करते हैं तो क्या होता है आनंद की अनुभूती होती है जैसे एक बार मैं बस से जा रहा था और बस जब तो कहीं लोग क्या करते फटी नोट देदे ते तो एक ब्यक्ती ने में कंड़ूटर को फटी होई 500 रुपे की नोट देदी जब उसने उसको 500 रुपे की फटी नोट देदी और जब उसने calculation शुरू किया और उसने देखा कि नोट तो फटी होई है न ATM में जाएगी नो तो बैंक में कोई इसे लेगा तो वो व्यक्ति इतना चिलाने लगया बसका कंड़क्टर था इतना सब जो पैसेंजर थे इसको ये बोल उसको वो बोल रंतिम फिरो कहा पर आ गया वो ये बोलने लगया कि आप लोग जो भी इतना धर्म का पालन करते इतना अध्यात्म करते कुछ काम का नहीं बोले सब भालतू है सब टाइम पास है क्योंकि आपी वो पांचो रुपर उसके अपनी जेब से जाने वाला था तो फिर मुझे उस दिन में एक जगह पर प्रसाद के लिए गया तो वहां के जो यजमान थे उन्होंने मुझे पांचो रुपर दिया दे मुझे तो ऐसे भी दख्षिना में मिला है मुझे कोई फारग ने पड़ता तो मैंने वो कंडक्टर को बिला इधर मैंने का मेरे पास 500 रुपए है, हम लोग एक चे, पहले उसको लगा कि यह मेने 500 रुपए है, तो मैंने उसको बोला, कि दीको, यह मेने नहीं दिया ता ज्यादा हो अच्छा है और आपकी बज़े से दुनिया बची हुई है सब लोग मेरी तरफ देख रहें कि महाराज ने इसा क्या किया किये तो उसके चेहरे पर जो संतुष्टी थी कि आरे मेरे 500 रुपे बचे कुछ बड़ा काम मैंने किया नहीं था लेकिन उसके चेहरे पर जो संतुष्टी थी तो वो अपने आप में एक आननद प्रदान करने वाली बात थी तो इसके लिए जब हम कोई बीज़े उसमें कोई हमें expectation नहीं था कि यह मुझे जहां तक चाहता हुआ पर छोड़ दे बस मेरे लिए यहां गुमाएं ऐसा कुछ नहीं था तो हमारा main problem क्या है कि स्वार्थ स्वार्थ अच्छा है स्वार्थ अपने आप में गलत नहीं उसकी भी एक utility है लेकिन जब वो हद से गुजर जाता है तो फिर समाज में सारे problem शूरू हो जाता है जैसे दुरू की कता में हम देखते है दुरू का problem क्या था मुझे नहीं मिला मुझे मेरे पिता की गोद में बैठने नहीं मिला तो इसके लिए मैं क्या करूँगा कि मेरी मा जो है सौतेली मा जिसकी वज़े से मुझे नहीं बैठने मिला उसका भले कुछ भी हो जाए लेकिन मुझे मेरा स्वार्थ पूरा करना है अब दुरू की जो कता है हमने इतनी बार सुनी है लेकिन एक बात हम समझना भूल गए दुरू ने जब उसकी सगी मा के पास जाता है और दुरू कहता है कि मुझे ऐसा राज्य जाहिए जो ब्रह्मा जी से मेरे ग्रैंड फादर से भी ज्यादा बढ़ाओ तो उसकी मा ने ये ने कहा कि हा बेटा हम लोग लेंगे जरूर लेंगे बले लड़ जगड कर लेंगे केस डाल लेंगे तरे पिताजी पर ऐसा ने कहा उसकी मा प्रैक्टिकल थी ये प्रैक्टिकल स्पिरिचलिटी है देखिए उसकी मा बहुत प्रैक्टिकल थी उसकी मा न का आजकल मातापिता क्या करते है जब बच्चा रोता है एड़टाइजमेंट भी देगी न केंसे निकालते है के पिता और पुत्र बसटॉप पर खड़े है और फिर अचानक बस पिता अपने बच्चे को बस में चड़ाना चाता है लेकिन इतनी बीड़े उसके बच्चे को तकलिव होती है और फिर दोनों रुख जाते हैं कि जाने दे बिटा दूसरी बस में जाएंगे तो तो जब बच्चा पिता ये देखता है कि बच्चे को इतना बुरा लगता है कि मेरे पिता जी मुझे बस में भी नहीं टिक से जगे दे सकता है तो वो पिता क्या करते फिर अचानक क्या होता है उसमें महरुती सुजुकी की गाड़ी आती है महरुती सुजुकी देखिए इतने इतने हपते में आपको इतने इतनी गाड़ी मिल जाएगी तो उसको लगता है कि आ, मैं अभी दिन रात महिनत करूँगा और दिन रात महिनत करके क्या होगा, मैं ये मारोती सुजुकी खरीदूँगा मारोती सुजुकी खरीदने से क्या होगा, मेरे बच्चे की सारी समस्याई दूर हो जाएगी लेकिन एड़डाइस्मेंट में ऐसे दिखाते हैं हम लोग हो लेकिन वह जब आप मारुती की कोई भी गाड़ी करिते तो आपकी सारे प्रॉब्लम खतम हो जाते हैं अरे गाड़ी का हफ्ता शुरू हो जाता है गाड़ी का पेट्रोल शुरू हो जाता है गाड़ी का में इंटने शुरू हो जाता है यह वो आड़डाइसमेंट में दिखाते हैं क्या नहीं दिखाते हैं आड़डाइसमेंट में क्या सिर्फ रिलाक्स आप बस इतना हफता भरिये और आपके सारे प्राप्लम सौल हो जाएंगे लेकिन ऐसा कभी भी नहीं होता है इसके लिए हम ये जो चीज़े दिखाई जाती है कि हम महनत करके सारी चीज़े प्राप्त कर सकते है ये कभी भी नहीं होता है रियालिस्टिक थी धुरू की माता रियालिस्टिक थी बोली तुर को चाहिए न वहाँ पर जंगल है जंगल में जाके साधना कर और तुझे जो चाहिए वो पा ले वो रोती नहीं बैटी आजकल लोग क्या करते है थोड़ी जी चीज अगर मन के केला पुझे ऐसा लगता है कि जीवन खतब हो गया सुईसाइड तो आजकल वो गोली की तरह लेते हैं आजकल कुछ नहीं हुआ चलो सुईसाइड करते क्या है एक बार एक माताजी यहां पर आई थी हम लोग यही पर आत्मतव प्रभू थे हमारे तब हम लोग दो पर में प्रशाद लेके यहां पर अधाई एक तीन बजे का समय होगा तो वह यहां पर बैटे थे सारे मैं और आत्मतव प्रभू थे तो अचाना को रोती रोती तो गुपाता जी यंग लड़की थी ओर वो आत्मत थैबरों को बोने मुझे सुिसाइड करना है अभी आपके सामने आइसी कोई लड़की याया और आपको लिद्स रामें अभी और यह ओसकता है अब भी हात्मा तो तो बहुत उशार तो उनोंने मैं देख रहा था तो वो उनको बोले सिरियस हो कि हाँ वो लिदर नासरी है जाओ कुछ जाओ तो वो लड़की ने एक्सपेक्टे नहीं कहता कि महारा जैसा बोले जाओ कुछ जाओ तो वो उसके लिए बहुत बड़ा शौक था तो नहीं नहीं वो नासरी में पानी गंदा है मैं दूर से देख रहा था तो ठीक है पर गंगा रामगुण पर चले जाओ नहीं नहीं बलो तर पानी कम है तो एक्चिली उसका मरने का कोई एरादा नहीं था लेकिन वो लड़की इतनी फ्रस्टेटेट थी मतलब उसके जीवन में पता नहीं क्या हो गया तो वो लड़का छोड़ गया या क्या हुआ तो यहाँ पर मंदिर में और मोले सुइसेड करना है तो कहने की बात क्या है हमारा जीवन इतना खोकला क्यों है क्योंकि हम पूर्णता चाहते हैं हम ऐसा संबंद डूण रहे हैं जो हमें पूर्ण लगे जिसमें हम पूर्णा आनंद की आनुबूती करें जैसे वो लड़क कि पता नहीं क्या हुआ ता लेकिन उसको लगा कि नहीं मेरा जीवन अभी भी अधूरा है मैं कुछ ऐसे चीज की खोज में हूँ जो मुझे सैटिस्फैक्शन दे इसके लिए कर्मयोग जब हम कहते हैं तो हम ऐसे व्यक्ति से जोड़ना चाहते हैं जो पूर्ण है और वो एक ही व्यक्ति है पूर्ण पुर्षोत्तम भगवान श्री कृष्ण उसके साथ जब तक नहीं जोड़ेंगे हम संतुष्टी की अनुबूती नहीं करेंगे इसके लिए हमारे जीवन में सबसे गातक ऐसा शब्द कोई होगा तो वो क्या है मैं मेरे लिए कीजिए मेरे लिए जीना है मेरे लिए सबको जीना है मेरे लिए ये करना है अर जगे हमारा क्या होता है एक्स्पेक्टेशन मेरी ये इच्चा है मेरी वो इच्चा है शादी से लेकर मरते दम तक मरने के बाद मरते मरते हो के तक लेक मेरा जब वो तू पिंडदान करेगा तो कटोरी में वो मेरा फेवरेट ब्रैंड वाला दारूर रखना उसके बाद हाँ कुछ लोग है और मेरी जो ट्रिपल फाई जीवन के शुरुआत से लेकर जीवन के अंतत तक हम क्या करते है मेरा मेरा मुझे मुझे और यह मुझे मुझे करने की वज़े से क्या होता है हमारा जीवन इतना खोकला है क्यों खोकला है क्योंकि जब हम लेने की बात करते है सामने वाला देगा, इसकी कोई गैरेंटी नहीं, आपको मान सम्मान चाहिए, सामने वाला देगा, इसकी कोई गैरेंटी है, नहीं, आपको प्रेम चाहिए, सामने वाला देगा, इसकी गैरेंटी है, नहीं है, लेकिन अगर आप देने की बात करो, मुझे दूसरों को प्रेम बाटना है कोई रोक सकता है मुझे दूसरों को आधर करना है कोई रोक सकता है कोई नहीं रोक सकता है इसके लिए जब हम लेने की बात करते हैं अपने आप असंतुष्टी उसके पीछे पीछ आती है लेकिन जब देने की बात आती है तो देने के लिए आपको एक नहीं दो नहीं, अजारों लोगों को आप दे सकते हैं, वो भी कम पड़ेगा देना आपको, तो इसके लिए हमें अगर संतुष्ट रहना है, आनन्द पूर्वक रहना है, तो क्या करना होगा, देने की बात है, कर्मयोग क्या है, देना है, दूसरों के हित के लिए देना है, खुद के लिए नहीं, जैसे पिछली बार हमने ये उदाना लिया था, सिंदू ता ही सब का, ये स्त्री के पास क्या था, जब वो रेलवे ट्रैक पर मरने के लिए उसकी इच्छा हुई, सुइसाइड करने गई थी, कि भाई बास आभी खताम को रहे, इतनी पीड़ा है मेरे जीवन, तो उसने जब वो टूटी हुई टेहनी देखी तो उसको क्या लगा कि नहीं, भगवान संकेत दे रहे हैं, कि तुम किसी के काम आओगी, क्योंकि वो टेहनी के नीचे एक बुड़ा वेक्ती, जाओ के नीचे बैठा था, तब उसके मन में आगी ठीक है, मैं मेरे लिए नही जीना है, तो फिर एक नहीं, दो नहीं, कई सो, दो सो हजार बच्चों की मा है आज हो, क्योंकि देने के लिए दुनिया कम बढ़ती है, लेकिन लेने के लिए अगर आप जाओ, तो फिर बड़ी मुश्किल होती है, क्योंकि सब आपको देंगे, ऐसा नहीं है, एक लड़का मेरे पास आया था, college का, third year का लड़का है, वो कह रहा था कि मेरे पिताजी मुझसे प्रेम नहीं करते है, मैं सब कुछ अच्छा करता हूँ, लेकिन मेरे पिताजी मुझसे प्रेम नहीं करते है, क्या उत्तर देंगे आप इसका, फोर्स करेंगे आपकी पिताजी को, चाकु अरे पिताजी देंगे कि नहीं पता नहीं, लेकिन तुम दूसरी बात क्या करना कि तुमारी मा और तुमारा जो सोतेला भाई है, उसके बारे में बुरा नहीं सोचना, बताते हैं आज कल माता पिता, कोई बताता है नहीं आपने बच्चों को, कि वह दूसरे के बारे में त पतलब आत्मकेंद्रे जीवन को अगर हमें निकालना है तो क्या करना होगा हमें देने की बात यहां पर आ रही है हमको देना होगा जैसे देखा यहाँ परो मा बच्चे को नीचे रख दिया मोबाइल के साथ खेल रहे है बच्चे के साथ खेलना चाहिए तू मोबाइल के साथ खेल क्यों मोबाइल में बच्चे से ज्यादा कुछ महत्वपूर्ण होगा माता को क्या लग रहा है बच्चे से ज्यादा महत्वपूर्ण मेरा मुबाइल है इसके लिए कर्म योग में क्या सिद्धानता है देने का सिद्धानता है लेने का सिद्धानता इसमें नहीं है जैसे पती-पत्नी के संबंध में अगर आप देखें अगर पती या पत्नी दोनों में से एक प्रेम नहीं करता दूसरे पर तो क्या करेंगे आप तलाक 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 नहीं शादी के बाद पूछते ये इस से शादी करो है मेरी तो शादी के पहले पूछना था ना उसको बाया टटा देखना तो कोई नहीं क्या है काला निला पिला हरा कैसा है अब शादी के बाद क्या बोलनो जैसा है उसको स्विकार करो ना पती के तो पत्नी मेरी बात मानती नहीं क्या करेंगे अब या पत्नी को समझाने के लिए आप क्या करेंगे इसमें बताईए अच्छा मुझे बताईए कि अगर हम कर्मक ये आत्मा और शरीर का अगर सिद्धानत समझे है तो इस पत्नी को या इस पती को कितने साल जेलना होगा बचे कुछे जो साल है वैसे भी आजकर लड़के लड़के 30-35 में शादी करती है 10-15-20 साल जेलो उसके बाद natural facility है पती-पत्नी अलग होने की डाइवर्स लेने की ज़रूरत नहीं है वाल प्रस्त आश्रम ये indirect divorce है 50 साल के बाद natural facility दिये लेकिन हमको क्या चीए ये कुछ भी कहते हैं मुझे वन्वास लेना आप वन्वास नहीं है वन्वास अलग होता है वान प्रस्त अलग होता है अब पत्नी अगर नहीं मानती तो क्या करेंगे आप जबरदस्ती करेंगे कर्मयोग के सिद्धान्त से कर्मयोग कहता है कि आप उसको समझाने का प्रयास कीजिए समझी तो ठीक, नहीं तो आप आपके रास्ते चलते रहिए, चलते रहिए फोर्स करने की जरूरत नहीं है क्योंकि वही पत्नी आगले जनम नहीं आएगे आपके साथ कितने पती है यहाँ पर जिसको यही पत्नी अगले जनम में जाए हाथ उपर हसने के लिए नहीं बोला मैंने प्रश्न पूचा है कितनी माता है जिनको यही पती चाहिए साथ जनम यही बस इसके इलावा मैं किदर जाओंगी है कोई ऐसा एक ही है तो अगर हम यह जानते है कि इस व्यक्ति के साथ हमें सिर्फ एक ही जीवन निकालना है तो कर्मयोग क्या कहता है कि बही सिर्फ कुछ साल बचे उसे आप सहन करने की आदत रखिए दिन कट जाएंगे आप भक्ति मार्ग में चलते रहिए आगे बढ़ते रहिए तो ये प्रॉब्लम कब आता है जब पती या पतनी में वो कर्ता भाव आता है जो कि कर्मयोग के सिद्धानतर के बिल्कुल आपोसिट है ये कर्ता भाव आने के विज़े से उसको क्या लगता है कि जो कोई चीज हो वो मेरे लिए हो अगर मेरे मन के खिलाब कोई चीज हो जाती है तो फिर क्या होता है मुझे ये सम्मंद नहीं चाहिए वो कर्मयोग में नहीं आता है कर्मयोग में मतलब वो निश्काम ही होना चाहिए पती कैसा भी हो पतनी कैसी भी हो लोग पूछते हैं कि वो उसकी जिम्मेदारी नहीं करती, तो मैं मेरी जिम्मेदारी क्यों करूँ, वो उसके जिम्मेदारी का पालन नहीं करती, होता है न कही बार, कोई सिवा दी जाती है भक्तों को, डस्बिन वैसे खरा पड़ा है, महीने बर से, सब लोग को, अरे डस्ब उसी तरह जब सम्मंदों में ये चीज आ जाती है कि दूसरे की तरफ देखना दूसरे की जिम्मेदारी को याद दिलाना तो क्या हो जाता है हम हमारे जिम्मेदारी को भूल जाते है और जब हमारे जिम्मेदारी भूल जाते है तो क्या होता है वो सम्मंद तूट जाता है है एक सर्वसाधरन महिला है उसका पती बिमारी से पीडित हो जाता है इकिन उसकी एक इच्चा है कि उस गाव में एक बहुत सुंदर वःष्याrió कि वो वेशा के साथ इसके पति को संघ करमा भू बतनी पती को ये ने पूछती कि क्या ये दिन दिखाने थे मुझे वो पत्नी जानती है कि ये स्तिती मेरे जीवन में क्यों आई क्यों कि ये मेरे पूर्वा जनम से सम्मंदित है मुझे क्या करना है मेरा जो रिन है पिछले जनम में पता नहीं शायद ऐसी स्तिती मेरी वज़े से इस विफ्तिक के उपर आई है अब ही मुझे क्या करना है मेरा रिन चुक्ता करना है उससे जो लिया है उससे चुक्ता करके मुझे अरिन होना है तो वो जो स्थी है देखिये सर्वसादारने, बहुत बड़ी रानी या कोई महारानी नहीं वो समज़ती है सारे सिद्धानतों को तो वो अपने पती को ले कर जाती है उस वैश्या के पास वो वैश्या की सेवा करती है तो वो वैश्या पुछती Coin क्यों इतनी सेवा करें तब वो कहती कि मेरे पती की ऐसी ऐसी इच्छा है और वो वैशा किती ठीक है उसे लेकर आओ जब लेकर जाती है तो वो वैशा उसको समझाती कि आरे तूने इतनी महनत भगवान को प्राप्त करने के लिए की होती तो शायद आप तक भगवान तुझे प्राप्त हो जाती है वैसे जैसे बिलवा मंगर टाकुर जी की कता थे तो कर्मयोग क्या कहता है कि तुम दूसरे की जिम्मेदारी की तरफ ध्यान मत दो खुद की जिम्मेदारियों को ध्यान रखो तो उसे कह जाता है कर्मयोग जब कर्मयोग नहीं होता है तो क्या होते है सारे संबंद दिखर जाते है क्योंकि हर संबंद में विक्ति क्या डूनता है आशरे डूनता है शरण जाने की उसकी इच्छा होती है एक पूर्णता वो चाता है उस संबंद की लेकिन वो जो संबंद है कब पूर्ण होगा सिर्फ जब उसे वो connection मिलता है भगवान क्रिष्ण के साथ जैसे दुरूनता कब हुई जब उसका connection हुआ भगवान विश्णू के साथ उसकी जितनी भी स्वार्ती चाहिती मुझे राजा बनना है मुझे ये बनना है मुझे ये करना है मेरी जो सोतली माह उसके प्रती मेरा जो बदले का भाव है उससे मुझे पुरा करना है ये सब निकल गया उसकी सारी स्वार्ती चाहित निकल गई कब जब उसने भगवान विश्णू का दर्शन किया इसके लिए स्वार्त की एक परिवाशा क्या कहा जाता है स्वार्त गतिम ही विष्णू भगवान विष्णू में मन को लगाना भगवान विष्णू के लिए कार्य करना ये सबसे बड़ा स्वार्त है और अध्यात्म क्या कहता है कि ये स्वार्त को पूरा करने के लिए अब जीए क्योंकि दूसरे स्वार्त अगर पूरा करेंगे तो वो वैसे भी शरीर के साथ खत्म हो जाएंगे लेकिन उससे क्या मिलेगा हमें कर्मबंधन मिलेगा और ये कर्मबंधन से अगर छूटना है तो हमको क्या करना चाहिए हमें सबसे ज़्यादा जरूरी क्या है कि हमें ऐसे नेताओं की जरूरत है ऐसे लीडर्स की जरूरत है कि लीडर माने कोई नेता ही होना चाहिए सनी माता पिता ये भी नेता है घर के बड़े बुजरुग भी नेता है तो यहाँ पर भगवान क्या कहते है कर्म योग की विदी से जनक आदी राजा होने भी उन्होंने सन्यास नहीं लिया है यहाँ सन्यास की बात नहीं आ रही है इसलिए भगवान क्या उधारा नेरे जनक आदी जो राजा है उन्होंने अपने कर्म को करके भगवान की सेवा में लगा के उन्होंने क्या किया है उन्होंने भी भगवान की प्राप्ति की है इसके लिए यहाँ पर भगवान लोकसंग्रक जब कहते है लोकसंग्रक मतलब अगर जन साधरन की स्तिती को बढ़ाना है तो क्या करना होगा जनक आदी जैसे जो नेता है जो आत्म संतुष्ट है जैसे दु पिंदक आधी जो राजा है, भगवान से जुड़े होने के कारण संतुष्ट है, खुद के लिए कुछ नहीं करना जाते हैं, जो भी करते हैं, वो किस के लिए करते हैं? लोगों को सिखाने के लिए करते हैं. तो हम कुछ उधारन से देखेंगे कि कुछ ऐसे लोग भी है जिनोंने लोकसंग रह के लिए अपने पूरे जीवन को व्यतित कर दिया तो पहले है भगवान कृष्ण जब भगवान कृष्ण दूत बन कर जाते है दुर्योधन के पास और दूर्योधन को जब कहते है कि यह यह प्रस्ताव है आप पांडवों को पाच राज्य दे दीजिए और बाकी सारी संपत्ति आप रख लीजिए तो दूर्योधन कहते है नहीं मैं उनको सुई की नोप पर रखने इतनी भी जगे नहीं दूँगा तो लोकसंगरग के दो मतलब होते एक तो जो भी आधिकारी विक्ति है उसको जन सामन्य को यह बताना है कि क्या सही है क्या गलत है और दूसरा वो अपने उधारण से यह करके दिखाता है कि यह सही है या गलत है वैसे ही जैसे इस सबा में भगवान कृष्ण जब दुरियोधन कहता है कि मैं पांच गाव तो क्या सुई के नोग के बराबर भी जगे नहीं दूँगा तब भगवान कृष्ण सब के सामने यह बताते है कि दुरियोधन तू किस तरह से सबसे बड़ा नालाइक है कैसे तुने पांडवों को आज दिन तक तकलीव दिये तो बचपन से लेकर लाक्षाग रह से भी पहले जब भीम को वीश पिला कर मारने की कोशिश की जाती है तब से लेकर वनवास तक की सारी बाते भगवान सारी जनता के सामने बताते है क्यों कि दुरियोधन गलत है यह बगवान को दिखाना है जन साधरन के मन में क्या होता है कि अरे दुरियोदन अच्छा भी हो सकता है इन लोगों कुछ मिलाने इसके लिए उसके खिला बोल रहे हैं नहीं बहुत उधारन के साथ सब बताते हैं कि किस तरह दुरियोदन ये गलत था तो जब लोक संग्र की बात आती है तो भगवान ये सिद्ध करते है कि दुरियोदन गलत है ये सही है ये गलत है और अपने उधारन से ये बताते है कि दुरियोदन किस तरह से गलत है दूसरा उधारन आता है भगवायन रामचंद्र का तो भगवायन रामचंद्र का जो जीवन था वो निस्वारत जीवन है फिर भी लोग ये प्रशन पूछते हैं कि भगवायन रामचंद्र जो मरिया था पुर्षोत्तम थे इतने बड़े राजा थे फिर भी माता सीता को उन उसकी भी कई सारी duties होती, पती सिर्फ पती नहीं होता है, वो भाई होता है, किसी का बेटा भी होता है, कितने सारे उसके नाते संबन होते हैं, जैसे एक बार एक प्रभुजी ने फोन किया, वो अमरिका में रहते हैं, तो अमरिका में रहते हैं, तो उनकी मा इधर से फोन करती नियुक्त अठाए थि कि टा वास आजा, और उनकी पत्नी वहार से उनको बोलती थि ती कि नहीं हम अमर्का नहीं जाएंगे, अमरेका छोड कर नहीं जाएंगे, अब ही आप इसकी बात सुनेगें, पत्नी की, कि माता की, कौनसा धर्म निझा, निभाएंगें, पती धर्म कि पुत्रका धर्म, इसके लिए कहते हैं न, कि बेटा कैसे होता है, एक ऐसी मूवी, विच इस क्रिएटेड़ बाइ मदर, डारेक्टेड़ बाइ, वाई, कभी स्तीती ऐसी भी हो सकती, ओफिस में आपको अर्जंट वर्क है, और दूसरी जगे आपकी बेटी बहुत बीमार है, कौन सी चीज़ को आप ज्यादा वैलियोशन नहीं बताई, अगर आप उफिस में नहीं गए, तो बहुत कहरा है कि दस करोड़ को नुकसा नहीं हो जाएगा, दूसरी जगे आपकी बेटी बहुत बीमार होस्पिटल में लेके जाना ज़रूरी है, किसको आटेंड करेंगे तो एक विक्ती का एक धर्म नहीं होता है, उसी तरह से जब हम बगवान रामचंदर को जज़ करने की कुशिश करते हैं, तो सहाब आपको राच धर्म के बारे में क्या पताईए, मुझे बताईए, कितने लोग यहापर राजा है, अपने घर के भी नहीं है, फिर भी हम कहत आप गलत क्यों, जब कि आप राजा नहीं है, अरे राजा के साथ कितनी सारी जिम्मेदारिया जूड़ी है, जब भगवान रामचंदर और कई लोग के थे धोबी की बोलने से छोड़ दिया हम अपनी पतनी को, अगनी परिक्षा भी लीती पहले, तब भी छोड़ दिया, ली दिगने अगनी परिक्षा, आप फिर, पता नहीं था कि शुद्ध है, पतनी, डाउट है अभी भी, तो जब हम रामचंदर को कटगरे में कड़ा करते हैं, तो साब डिपेंस लॉयर भी होता है, और दूसरा लॉयर कौन सा होता है, विरोधी पक्षिका भी होता है ना, तो जब रामचंदर को देखना है, तो दोनों नजरिय से देखिया, उनको राजा की दृष्टी से जब देखना है, तो राजा के करतव या लग है, पती के करतव या लग है, जब वो मरियाता पुर्शुत्तम बन कर आते है, तो उनके लिए राज धर्म ज्यादा जरूरी ह कि लोक संग्रह की बात है, वो उधारन प्रस्तापित करना चाते है, क्या सही है, क्या गलत है, लोग कहते हैं धोबी के कहने से चोड़ते हैं, नहीं, धोबी के कहने से नहीं, पूरे गाओ में, पूरे आयोध्या नगरी में चर्चा हो रही थी, कि रामचंदर जो इतने प्रति अन्या है हुआ, अन्या है माता सीता के प्रति नहीं हुआ, रामचंदर जी के खिलाब अन्या हुआ था, रातों रात उन्हें बेदखल कर दिया प्रोपरटी से, 14 साथ वनवास रामचंद्र जी को हुआ है माता सीता को वनवास नहीं हुआ माता सीता को वालमी की रिशी के आश्रम में रखा गया था जहाँ पर कई सारे लोग थे कई सारे माता है थी उनकी सेवा करने के लिए रामचंद्र जी को वनवास हुआ था वनवास का मतलब आप सोसाइटी में नहीं रहेंगे अन नहीं खाएंगे कोई नए वस्तर नहीं पहनेंगे जटा धारी आपको रहना होगा इसको कहा जाता है वनवास माता सीता को एक पती का जो रोल है उन्होंने बग खुबी निवाया और उनको वालमिकी रिशी के आश्रम में रखा उनकी सारी जरूरतों को पूरा किया और इदर राजा होने की वज़े से राज धर्म को भी अच्छी तरह से निवाया इसके लिए जब जीवन में आता है न कि पती की भी सेवा करनी ज़रूरी है बच्चों को भी समबलना है साती साथ डिवोशन ले अपना भक्ती का जीवन भी करना है तो रामायन हमको क्या सिखाता है हमारे जितने सारे धर्म है ड्यूटीज है उनको बैलेंस करना पड़ेगा और दूसरी बात ये इंसिडन्स है हमको ये सिखनी है कि साथ आप जितना भी दूसरों के लिए करेंगे आप को सारे लोग अप्रिशेट करेंगे ये भावना अगर आप मन में रख रहे है तो सबसे बड़े सबसे बड़ी गलती आप कर रहे आपको हमेशा अप्रिशेट किया जाएगा समझा जाएगा ऐसा नहीं होगा इसके लिए आमें जो एक दूसरे के जो सम्बंद में खामी देखने के आदत है गलतिया डूढने के आदत है उसको छोड़ देना होगा कई जैसे एक बार एक बुड़ी औरत पिचर देखने जाती है तो पिचर देखने जाती है तो वो पिपसी की बॉटल लेकर आती है पिपसी उसमें स्ट्रॉड आती है तो देड़ गंटा हो जाता है इंटर्वेल हो जाता है पीती ही रहती हो तो इंटर्वेल के बाद फिर पिचर शुरू हो जाती है तो उसके बगल में के लड़का बेटा तो इतना इरिटेट हो जाता है, उसको समझ में ने आता है, इतने देड़ गंडे से पे, है 200 ml की बॉटल, क्या पी रही है तो जोर से उसके हाथ से बॉटल छीन लेता है, लाओ इधा, तुमको पिप्सी भी नहीं पीने आता है, गट-गट-गट-गट, इस तरह से पिप्सी सकते था, तो बुड़ी दि ऐतना परेशान होने की जरूरत नहीं थी, बॉली मज़ा पान काने की आगता थी, ठुखने के लिए जगं Compassion worker को जाए नहीं थी, बॉटल लए है, तो हमको क्या लगता है, ये गलत है, ये गलत है, गलत या डुड़ने की जरूरत नहीं है, साब लोग अपने अपने धर्म को अपनी अपनी तरह से निभाने की कोशिश कर रहे हैं इसलिए कर्मयोग के सिद्धान्त क्या है कि करता भाव नहीं होना चाहिए दूसरे से कोई अपेक्षा नहीं होनी चाहिए और तिसरी बाद क्या है कि हमें जो नित्य चीजे आत्मा उसके हमारा जो वास्तविक स्वार्थ क्या है उसे जब तक हम नहीं समझेंगे तब तक हम इस बहुतिक बंदन से नहीं छूट पाएंगे इसके लिए हमारा सबसे महत्वपूर्ण स्वार्थ क्या है कि आध्यात्म के माध्यम से कर्मयोग के माध्यम से हम भगवान कृष्ण से जु कावा पर आता है वो पानी बेचने वाला जो लड़का है तो एक सेटी उसको बुला दे ए इधर आओ तो पानी लेकर जाता है तो वो सेटी को पानी देता है तो पानी का ग्लास पकड़े को सेटी कितने का है बले एक रुपए का बले इतना मेंगा देते हो पानी तो सब जगे मिलता है तो लड़का वापस मेना the चलनी लेता है तो दूसरा विकति यह उसको देखता है कि हस्ते क्यों चला गए तो लड़कें को भूलाती तरह को सेट जी से पानी श्युवाइब कि तो फिर वह लड़का वाफ क्याता है कि कि बोले शेट जी हमने पहले किमीजा कितना किसा हुआ तो वह वे खाली bargain करना चान थे प्यास नहीं लेगी वैसे ही जब तक zob kullा प्यास नहीं लगेगी भक्ती की कि हमुझे भक्ती करनी है करना भगवान को प्राप्ट करना है तब तक हम क्या करेंगे खाली माला लेके जोली लेके गुमते रहेंगे तो गार्डन हम बक्ती नहीं कर पाएंगे क्योंकि प्यास हमें नहीं लगी है बिलवा मंगल ठाकुर की कता कितनी बार सुनी है बिलवा मंगल ठाकुर जी शव को लेकर उन्होंने जो नदी को पार किया किसका शव था उनकी पतनी थी, वो पतनी उनको कह रही थी, कि आप मत जाए ये नदी में, मत जाए ये नदी में, तो उसका पैर फिसल जाता है, वही लाश बनकर आगे उसको पकड़के, वो क्रॉस करते हैं, इतनी आर्थ भावना थी, उस वहिशा को मिलने के लिए, उस तरह से जब तक हम में आर्थ भावना नहीं आएगी, तब तक हम भगवान को प्राप्त नहीं कर पाएंगे, तो यहाँ पर प्रोपाद 2.66 में बहुत सुन्दर मुद्दा बताते हैं, प्रोपाद बताते हैं, कि जब तक हम मारे पास एक देज नहीं है जीने के लिए, कि हाँ मुझे भगवान को प्राप्त करना है, तब तक हम भगवत भक्ती में प्रगती नहीं कर पाएंगे, इसके लिए जब हम कर्मयोग की बात करते हैं, तो कर्मयोग में क्या है, देने की बात है, भक्ती में किया है, हम भगवान को सेवा प्रदान करना चातें जैसे ददिची रिशी कता आती है, भागवत में ददिची रिशी ने अपनी हड़िया दे दी, क्यूँ? क्यूँकि भगवान विश्णू को प्रसन्न करना है अपनी हड़ियों से जो वजर बनेगा उससे वृत्रासुर नाम का राक्षस मारा जाएगा भगवान विश्णू की प्रसन्नता के लिए अपने शरीर को त्याग दिया उन्होंने इसके लिए परमविर चक्रपर किसका निशान है आज यही ददीची रिशी का निशान है जिन्होंने अपने खुद की हड़िया दूसरों की सेवा में दे दी इसके लिए कर्मयोग का मतलब क्या है दूसरों की लिए कार्य करना निस्वार तक कार्य करना जिसमें कोई अपेक्षा नहीं है और योग का मतलब क्या है यह सारे जो कार्य है यह सारे जो क्रिया है उसको भगवान कृष्ण से जोड़ना तभी उसे कर्मयोग कहा जाता है तो एक आखरी वीडियो हम देखेंगे दूसरों की सेवा कर सकते हैं जैसी यह विक्ति अन्दा है लेकिन फिर भी दूसरों के बारे में सोचता है तो कब हमारा कर्मयोग पुरा होगा जब हम देनी की भावना स्विकारेंगे तो अगर हमें यह स्वार्द्टी भावना है खुद की लीग जिन की तो वो कैसे जाएगी इस निश्का कर्मयोग के माध्यम से ही ऊजय जाएगी अग्य। झाल झाल